हेलो दोस्तों, मैं सुनील कुमार अपने चैनल में आपका स्वागत करता हूँ। आज हम लोग जानेंगे मोबाइल के एक बेसिक प्रॉब्लम के बारे में। अक्सर ऐसा होता है कि हम लोग सिम की ट्रॉली को खोलने के लिए पिन वगैरह का उपयोग कर लेते हैं और यही गलती करने की वजह से हमारा ट्रॉली लॉक हो जाता है और फिर वो खुलता नहीं है। आज यही प्रॉब्लम एक आसूस लाइट एल वन के साथ हुआ है। आज हम लोग इस प्रॉब्लम को सॉल्व करके देखेंगे। इसको हमने एक बार, ये आसूस जेनफोन लाइट का है, इसको हमने एक बार सेफ्टी पिन से खोलने के प्रयास किया, उसके बाद से ट्रॉली इसका लॉक हो गया। आप देखता हूँ इसकी पिन से भी अब नहीं खुल रहा है। मैंने पहले भी ट्राई किया है, बट एक बार फिर से ट्राई करते हैं। ये देखिए, इसके पिन से एक बार खोलने का हम लोग प्रयास करेंगे। ये आसूस जेनफोन लाइट हमने छः महीने पहले ही लिया था। मोबाइल में कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट सिम की ट्रॉली खुल नहीं रही है। ये एक बार फिर से ट्राई करेंगे। ये देख लीजिए, इसको पुश कर रहे हैं। इसमें एक्सेस ताकत नहीं लगना चाहिए। अगर आप ज़्यादा इसमें फोर्स करोगे तो भीतर का बोर्ड टूट जाएगा और फिर मोबाइल ही डेड हो जाएगा। फिर भी हमने इसको एक बार फोर्स करने का प्रयास किया, बट आप देख पा रहे हो ये नहीं खुला। ठीक है, ऐसी स्थिति में क्या होता है कि अगर हम कभी सिम को चेंज करना है या फिर मेमोरी कार्ड को निकालना है तो वैसी स्थिति में बहुत प्रॉब्लम हो जाता है। ये देख पा रहे हो, इसको पिन से नहीं निकल रहा है। अब इसको हम लोग जानते हैं कि इसका इलाज क्या हो सकता है। ये कॉमन प्रॉब्लम है बहुत सारा मोबाइल में, बट एक बार यदि ये प्रॉब्लम हो गया तो फिर ठीक नहीं होगा। इसके लिए हम लोग को एक पतला सेफ्टी पिन लेना है। आप देख पा रहे हो, इतना ही छोटा सेफ्टी पिन लेना है। ये कॉमन सेफ्टी पिन सभी के घर पे मिल जाएगा आपको, आपके घर पे भी मिल जाएगा। इसको हम लोग प्लास से इसका सामने का जो नो नोज है, ये जो नुकीला है, इसको हम लोग थोड़ा सा टेढ़ा करेंगे, ऐसे ही थोड़ा सा। ये हो गया। और sim trali के लिए जो छेद है उसमें डाल के इसको इस प्रकार से, ये देख रहे हो, sim trali में जो छेद है पिन डालने के लिए, उसी छेद में इस सेफ्टी पिन को डाल के सामने की ओर खींच लेना है। बस ये हो गया। ये आप देख पा रहे हो, ये sim trali निकल गया और ये सिम है।
बस इतना ही करना है आपको। बट जब हम इसको दोबारा लगाएंगे तो इसके लिए हम लोग एक ट्रिक का उपयोग करेंगे। हमें एक पतला सूता लेना है, ये किसी भी कलर का आप ले सकते हो, और इसको छोटा सा काट लेना है। इसको हम लोग कैंची की सहायता से काट लेंगे। बस इस सूते को लास्ट में इसका गांठ मार देना है। ये गांठ मार दिया। सूते को इस तरह करके आप देख पा रहे हो, ये गांठ मार दिया और इसको हम लोग ट्रॉली पे लगा देंगे। अब देख लो कैसे लगाना है। ये ट्रॉली पे हमने, ट्रॉली के लास्ट में इसको हमने फंसा दिया इस तरह करके, क्योंकि बार-बार यदि पिन हम डालेंगे तो हो सकता है कि मोबाइल के पीसीबी बोर्ड में कुछ खराबी आ जाए। ये हो गया बस। अब इस ट्रॉली को हम लोग फिर मोबाइल में डाल देंगे। देख लो ये हो गया, और ये सूता को हम लोग पीछे कर देंगे। अब हमें कभी भी जब सिम sim trali को ओपन करना होगा तो इजीली निकाल लेंगे, और ये मोबाइल के कवर के नीचे दिखेगा भी नहीं। ठीक है, इतना ही इजी है और ये प्रॉब्लम सॉर्ट आउट हो गया। अब अगर हमें निकालना है तो उस सूता को सिर्फ खींच के हम निकाल सकते हैं। ये देख लो, ये इसको इस तरह करके पुश करेंगे, ये ट्रॉली निकल गया। ठीक है, पर दोस्तों हमेशा हमको सिम ऑन कंडीशन में नहीं निकालना चाहिए, इससे मोबाइल के सॉफ्टवेयर पे प्रॉब्लम आने की संभावना होती है। इसलिए आप जब भी मोबाइल से सिम निकालो स्विच ऑफ ज़रूर कर लो। और दोस्तों हमारे इस चैनल को आपने यदि सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करो, बेल बटन को दबाओ, लाइक करो, और ऐसे ही मैं आपके लिए वीडियो लाता रहूँगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।